हाई फ्रेंट्स, वेलकम डूजी वेंट रिटेक्टेव, व्यासे तो लिनोव अपने काफी अच्छे प्रडक्स जो है लॉंच करता ही रहता है, चाहे बात कर लें उनके लैप्टॉप्स की, नोट्बुक्स की या फिर लिनोव के योगा टेबलिट्स की जो की आपने यूज कर रही होगा, काफी अच्छा प्रडक्स था, तो फ्रेंट्स आप कल ही जो है लेनोव ने अपने कुछ नए प्रडक्स लाउंच करे हैं इंडिया में, क्योंकि होने वाले हैं लेनोव के योगा लोट्बॉक्स, तो फ्रेंट्स उसमें इन लाप्टॉप्स में आपको इस प्रेंट होगा, तो फ्रेंट्स आगर मैं फर्स्ट आप बात करूँ, लेनोव के जो टॉप्स मोडल होने वाले हैं, वो होने वाले हैं, लेनोव योगा नोट्बुक बॉक्स ये बारे में, तो फ्रेंट्स इसमें आपको देखने को मिलने वाली है, 13.3 इंचिस की IPS डि लेंगे, एक तो 1920 के resolution के साथ, एक मिलने वाला है, 2K के resolution के साथ, जो की Quad HD का होगा, 2160p, तो फ्रेंट्स अगर मैं बात करूँ उसकी specifications की, तो इसमें होने वाले हैं, इंचल के latest 7th generation के processors, साथ-साथ इसमें होगी 16 GB of DDR4 RAM, और इसमें आपको देखने वाले, storage के ममले में, आपक लोड करेगी, और काफी अच्छी जो speed आपको experience करने को उसके मिल लाएगी, तो फ्रेंट्स अगर connectivity की बात करूँ, तो इसमें आपको मिलने वाले है, latest Wi-Fi 802.11ac support, अगर फ्रेंट्स, आपको अगर Wi-Fi और इनके connections के बारे में ज्यादा जानना है, तो आप मेरी इस वीडियो इसमें आपको USB Type-C collector मिलने वाले है, दो, और साथ यसाथ मिलने वाला है Thunderbolt support, तो फ्रेंट्स, बहुत काम ऐसे laptop देने, जिसमें आपको Thunderbolt support मिलता है, तो जो Type-C है, उससे आप शायद ये low ultra power laptops होंगे, तो इने आप चार्ज भी कर पाएंगे, पावर बैंक से, और Thunderbolt से आप इसमें अपना external graphic card यूस करना चाहते है, तो वो भी कर पाएंगे, तो फ्रेंट्स, अगर मैं इसकी price point की बात करूँ, तो इसका price point होने वाला है लगबग 79,500 रुपीस के आजपास, और next of all बात करते हैं, फ्रेंट्स, Lenovo के Yoga 520 notebook, इसकी जो screen resolution है, वो होने वाली है 14 inches की, और इसका जो resolution होने वाला है, सिर्फ आपको 1925 1080p full HD में ही मिलेगा, और इसमें भी आपको latest Intel के 7th generation के processor देखने को मिले वाले 16GB of RAM, Wi-Fi support, और इसमें आपको जो है, सिर्फ USB Type-C connector देखने को मिलेगा, इस वाले में Thunderbolt port support नहीं है, और इसमें specification है friends की, आपको Nvidia का dedicated 940MX graphics card मिलेगा, जो की काफी अच्छी आपको editing और multi-dasking में help करेगा, तो इसमें जो, इसका जो battery backup होने वाला है, वो हने वाला है 10.5 hours का, और पिछले वाला जो 720 था, उसका battery backup होगा 9.5 hours का, और अगर मैं इसकी price point की बात करूं, तो इसका price point होने वाला है, लगबग 39,600 rupees के आजपास, और इस access की जुरत पड़ती है, तो आपको external, अगज से कोई fingerprint device खीटने की जुरत नहीं, इसमें आपको inbuilt मिल जाता है, और sunset आपको इसमें मिल जाता है, stylus का support, जिससे आप इसके अगर sketching बगेरा, या भी presentation मनाते है, तो इसमें काफी आपको support मिलने वाला है, और आप इस लैटोप 320S models है, वो आपको थोड़े कम price point में मिल जाएंगे, और जो सबसे least price point का model होगा, 320 मोडल होगा, 320 में आपको 17,800 रुपे के आसपास मोडल मिल जाएगा, तो अभी मैंने काफी सारी sites पे checkout कर रहा, यह अभी मिल तो नहीं लें शायद, पर जल्द ही आपको purchase करने के लिए Amazon F Flipk पे मिल जाएंगे, तो friends, आप मेरे को मताईए कि आपने अगर इससे पहले लिनोवो का notebook, tablet या laptop या laptop यूज करा है, तो वो आपको कैसा लगता था और उसकी performance क्या थी, और जो ये नए Lenovo के yoga notebooks आने वाले हैं, इनके जो specifications हैं और price point है, कितने अच्छी हैं आपके laptop या फिनोट जादाा हैं, झाले हैं, नच्छी हैं और नीयू मेरे हैं, आपके उसे विल